african grey दोस्तों दुनिया का सबसे इंटेलिजेंट पैरोट बर्ड कहूंगा, दुनिया का सबसे इंटेलिजेंट बर्ड क्रो है, मतलब के कौवा है। लेकिन अगर आप 40 से 50 या 60 साल के लिए कोई बर्ड पालना चाहते हैं तो african grey सबके दिमाग में पहली नजर में आता है, बिकॉज दुनिया की पॉपुलैरिटी इंडेक्स में ये सबसे ज्यादा है और अब साइट्स के अपेंडिक्स 1 में भी इसको रखा गया है। अब दोस्तों african grey को जैसे मैंने आपको थंबनेल में लिखा है कि 5 साल के बच्चे से भी ज्यादा ये एक्टिव और इंफॉर्मेटिव बर्ड है। मतलब इंफॉर्मेटिव मतलब के 5 साल के का बच्चा जितना समझदार होगा उससे भी ज्यादा ये समझदार होगा। मतलब मेरे मोमू की तरह वो 4 साल का है, वो जितना नहीं समझ पाएगा उससे भी ज्यादा ये बर्ड समझदार होता है। और कहा जाता है ये 500 वर्ड्स को याद रख पाता है। तो आज हम african grey की बात करेंगे। हम आए हैं Al Sugra fish and aquarium पे, तो वहां पर हम इस वीडियो को इंफॉर्मेटिव बना रहे हैं। अगर आपको ये सारे ब्रीडिंग पेयर हैं और अगर आपको अवेलेबल चाहिए या कुछ जानकारी चाहिए इसके बारे में या कुछ हेल्प चाहिए तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। जी अनस भाई अपने नंबर बता दीजिए।
जी भाई, मेरा नंबर है nine five one two one two five four five three और आकिफ भाई का नंबर है seven six double zero seven six seven eight nine six.
तो इन नंबर पे आप इनकी जानकारी या हेल्प के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं। अभी आप देख सकते हैं इनको हैंड टेम भी किया जाता है, इसीलिए कि ये ओपन एनवायरनमेंट में रह सके। मतलब कि जिस तरीके से डॉग या कैट घर में रहे वैसे ही ये भी रह सकते, बिकॉज ये एक इंटेलिजेंट बर्ड होने के साथ साथ ये दोस्तों बहुत इंटरेक्टिव बर्ड भी है, मतलब अपने मालिक के साथ बहुत जुड़ाव पसंद करता है। दोस्तों इनकी breeding cycle के बारे में बहुत सारे अनसुलझे सवाल है जो लोगों को नहीं पता, तो वो बताऊंगा मैं। दोस्तों ये ब्रीडिंग के लिए एडल्ट जो है 3 साल के बाद हो जाते हैं। वाइल्ड में ये 20 से 30 साल के बीच में जीते हैं। एवरेज 23 साल 25 साल के बीच में ये लोग जीते हैं। लेकिन कैपेटिव में इनकी लाइफ जो है अच्छी हो जाती है क्योंकि इनके पर पक्षी नहीं होते हैं, तो ये अच्छे से जीते हैं। तो यही कहना है हमारा कि हम इन परिंदों की लाइफ और बेटर बना रहे हैं, लेकिन आपको इनको खिलौने देने हैं, अच्छे से अच्छा खाना देना है, तो ये तकरीबन 60-60 70-70 सालों तक भी जीते भी हैं और ब्रीड भी करते हैं। भारत के बहुत बड़े बड़े ब्रीडर दोस्तों इनके एक एक ब्रीडिंग पेयर से 100-100 बच्चे तक भी निकालते हैं, ऐसे वीडियो पाए जाते हैं यूट्यूब पर।
चलिए दोस्तों, ब्रीडरों की बात हुई तो इनकी breeding cycle के बारे में जान लेते हैं। african grey जनरली दोस्तों तीन साल के बाद अडल्ट हो जाता है, लेकिन ये अपनी पहली ब्रीड लगभग साढ़े तीन साल के बाद करता है और अच्छी ब्रीड ये जो है वो चार साल के बाद करता है। मतलब कि आप कह सकते हैं कि एडल्ट african grey तीन से पाँच साल के बीच में ब्रीड करने लगता है। शायद हो सकता है कि पहले क्लच में आपको बेटर रिजल्ट ना मिले, लेकिन दोस्तों दूसरे क्लच, तीसरे क्लच और चौथे क्लच से बिल्कुल रेगुलर रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएंगे। क्लच की दोस्तों बात करूं तो क्लच में तीन से लेकर पांच अंडे आएंगे। हो सकता है शुरुआत में वो तीन अंडे दे, लेकिन जैसे जैसे इनकी फर्टिलिटी आगे एज बढ़ेगी तो ये चार या पांच अंडे भी देते हैं। और इंक्यूबेशन पीरियड की दोस्तों मैं बात करूं तो 28वें दिन से इनका अंडा फूटना शुरू होगा। पहला अंडा जो पहला आया है वो 28वें दिन पे फूटेगा, उसके बाद 30, उसके बाद 32वें दिन। इस तरीके से दोस्तों 30 से लेकर 40 दिन के बीच में उनके पांचों अंडों से बच्चे हो सकते हैं। और जनरली पाया जाता है कि ये तीन बच्चे जो है वो बड़े आसानी से कर लेते हैं। और इनके बच्चे को पूरी तरीके से बड़े होने में दोस्तों 10 हफ्तों का समय लगता है, मतलब ढाई महीने का समय लग जाता है। ब्रीडिंग के लिए दोस्तों इनको आपको थोड़ा सा बड़ा केज देना होगा, कम से कम पाँच फीट चौड़ा और कम से कम पाँच से छः फीट ऊंचा। तो ये इसमें ये ब्रीड कर सकते हैं। इससे बड़ा देंगे तो और बेहतर है। और प्राइवेसी का खास करके आपको ख्याल रखना है, क्योंकि ये बर्ड जो है वो बहुत डरते हैं इंसानों से। शुरुआत में एक बार हैंड टेम हो गए उसके बाद ये इतना नहीं डरते हैं, वो बाद में आपसे म्यूचुअली अंडरस्टैंड होकर आपसे एक लगाव रखेंगे। लेकिन उसके पहले अगर आप एक वाइल्ड पेयर लाए हैं ब्रीडिंग के लिए तो आपको उनको पूरा समय देना होगा।
तो आप भी इन बर्ड को अपना बना सकते हैं। चलिए फिर से एक बार नंबर ले लेते हैं।
जी भाई, आकिफ भाई का नंबर है seven six double zero seven six seven eight nine six और मेरा नंबर है nine five one two one two five four five three.
अब दोस्तों ब्रीड करने के बाद इनका बच्चा कब बड़ा होता होगा इसके बारे में जान लेते हैं। दोस्तों तकरीबन 10 हफ्तों के बाद यानी कि ढाई महीने के बाद इनका बच्चा जो है वो फ्लाई करने के लिए रेडी हो जाता है। ठीक है, 10 हफ्तों के बाद ये जो है ढाई महीने के बाद जो है वो रेडी हो जाता है उड़ने के लिए। ठीक है, ये एक लंबा पीरियड है, इसी वजह से दोस्तों है इनकी ब्रीड जो है वाइल्ड कंडीशन में इतनी सक्सेसफुल नहीं रहती, क्योंकि दूसरे परभक्षी ढाई महीने तक इसको आसानी से अपने हमले का शिकार बना सकते हैं।
तो दोस्तों यही वजह है कि वाइल्ड में जो है वो african grey इतना ब्रीड सक्सेसफुल नहीं कर पाते और वाइल्ड में इनकी जो है पॉपुलेशन वो धीरे धीरे अफ्रीका में कम हो रही है। पहले पूरे अफ्रीका के मिडल अफ्रीका में ये पाए जाते थे, लेकिन अब घाना और कोंगो के जंगलों में ही ये पाए जाते हैं। और कहा जाता है कि एक आंकड़े के मुताबिक के दस हज़ार से कम african grey अब जंगल में बचे हुए हैं। तो दोस्तों अब इनके food के बारे में बात करेंगे कि food में ये क्या खाते हैं। दोस्तों वैसे आप लोग इनको बहुत सारी अच्छी चीज़ दे सकते हैं खाने में।
जैसे कि वेजिटेबल्स दीजिए, गाजर है, बीट है, ये सब काट के लंबा लंबा काट के ताकि इसको होल्ड करके वो खाएं। ककड़ी दे सकते हैं, पूरी ककुम्बर पूरा लंबा सा मोटा वाला काट के पीस, तो ये खाते हैं। प्लस ये देखिए पाम नट देख रहे देख रहे हैं, पाम नट थोड़े महंगे आते हैं, लेकिन पाम नट इनके लिए बहुत ज़रूरी है अगर खास करके आप इनको ब्रीडिंग में रखना चाहते हैं। ये Al sugra पे दोस्तों ब्रीडिंग पेयर्स अवेलेबल रहे हैं, Al sugra pet shop Ahmedabad Gujarat में, और वहीं पर हम ये इन्फॉर्मेटिव एपिसोड बना रहे हैं जो रॉयल अकबर टावर के सामने आई हुई है। तो कोई डिटेल चाहिए तो मैंने नंबर ऑलरेडी इस वीडियो में बताया, आप वापस सुन सकते हैं और कांटेक्ट कर सकते हैं। लेकिन हम ये वीडियो का मकसद है कि पूरी डिटेल जो है african grey पर बनाई जाए। तो जैसे कि मैंने दोस्तों बताया पाम नट है, पाम नट ऑयल भी दोस्तों अगर आपको पाम नट नहीं मिलता है तो पाम नट ऑयल आजकल तैयार मिलते हैं, तो वो आप इनके खाने में मिलाकर इनको दे सकते हैं। बहुत ही नेसेसरी इनके लिए रिक्वायरमेंट हो जाती है। प्लस इनको भुट्टा दे सकते हैं, देसी भुट्टा मिले तो बहुत बेटर है, वरना आप स्वीट कॉर्न भी दे सकते हैं जो अमेरिकन मक्काई मिलती है आजकल मार्केट में। लेकिन भुट्टे में आयरन की मात्रा ज़्यादा होती है तो दोस्तों बहुत भुट्टा नहीं देना है इनको, भुट्टे का एक छोटा सा टुकड़ा देना है, पूरा भुट्टा एक पेड़ को नहीं दे देना है, बहुत छोटा सा भुट्टा, मैं कहूँगा पांचवा हिस्सा, एक बड़े भुट्टे का पांचवा हिस्सा आप इनको दे सकते हैं। बाकी फ्रूट्स में भी बहुत सारे पपाया है, पोमोग्रेनेट है, वो ऐसे फ्रूट्स भी आप लोग इनको खिला सकते हैं। प्लस दोस्तों दूसरे फ्रूट्स की बात करूं तो कभी कभार जो है दोस्तों आप इनको एप्पल दे सकते हैं, लेकिन स्वीट फ्रूट ज़्यादा ना दीजिए। जैसे एप्पल को आपको देना है तो महीने में एक या दो बार दे सकते हैं, ठीक है, ज़्यादा मात्रा में मत दीजिए बिकॉज उसमें शुगर की मात्रा है। तो स्वीट फ्रूट जैसे कि पपाइया में भी शुगर की मात्रा है, तो जो स्वीट फ्रूट है, फ्रूट्स हैं वो इनको नहीं देना है। और पपैया खास करके बहुत कम देना है, महीने में दो बार देना है, और वो भी मात्रा एक्सेसिव नहीं होनी चाहिए, बिकॉज हो सकता है कि अगर आयरन की मात्रा इनके शरीर में जब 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 दोस्तों african grey में बढ़ जाती है तो ये उल्टी करना शुरू कर देते हैं। तो अमेरिकन मक्काई जो स्वीट रहती है प्लस पपैया, ये दो चीज़ ऐसी है जिसकी वजह से इसको दोस्तों आ, उल्टी आना शुरू हो सकता है। तो आपको आयरन की मात्रा कंट्रोल करनी है। काफ़ी लोग समझ नहीं पाते हैं, कुछ भी उल्टा सीधा अपने बर्ड्स को खिला देते हैं। और चॉकलेट्स है, एवोकाडो है, इन सब चीज़ों से इनको दूर रखें, ये बर्ड के लिए बिल्कुल ही हानिकारक है, तो इनको नहीं खिलाना है। प्लस दोस्तों इनको फ्रेश रखना है। ये बर्ड जो है वो डिप्रेशन में चले जाते हैं कई बार बहुत जल्दी, तो आपको इनको खिलौने देने, इनके साथ रोज टाइम स्पेंड करना है, खेलना है, तो ये आपके एक अच्छे पेट साबित होंगे। ठीक है दोस्तों, अब ब्रीडिंग बॉक्स की दोस्तों बात कर ले, ब्रीडिंग केज की हमने आगे बात कर ली। ब्रीडिंग बॉक्स लगभग दोस्तों आपको दो फीट कम से कम देना होगा, दो से ढाई फीट चौड़ा होना चाहिए और एल शेप का अगर होगा तो बहुत अच्छा रहेगा आपका ब्रीडिंग बॉक्स। और ऊंचाई उसकी तकरीबन दो से ढाई फीट होनी चाहिए, मतलब दो फीट डेढ़ फीट तो मिनिमम होनी ही चाहिए ऊंचाई। तो ऐसे केज आपको, ऐसा ब्रीडिंग बॉक्स आपको इनको बनाकर देना है जिससे ये पूरा अंदर उतरे और एल शेप होगा, जिसकी वजह से इनको प्राइवेसी लगे और वहां पर जाकर वो ब्रीडिंग करेंगे। हो सके तो उस ब्रीडिंग बॉक्स में हल्का सा थोड़ा सा एक स्लोप भी बनवाइए ताकि जो अंडे दे तो वो अंडे उसी स्लोप में रहे। चलिए अब दोस्तों चलते चलते भारतीय मार्केट में अभी african grey की प्राइस क्या चल रही है और क्या आने वाले दिनों में इनका क्या मार्केट होने वाला है वो मैं आप लोगों को बता दूं। दोस्तों जब से मैं वीडियो बना रहा हूं, मैं 2018 से वीडियो बना रहा हूं, तब african grey की पेयर जो है वो दोस्तों साठ हज़ार रुपये में भी पाई जाती थी और ब्रीडिंग पेयर जो है वो साठ सत्तर हज़ार के आसपास मिल जाती थी। लेकिन आज एक हैंडटेम african grey सत्तर हज़ार के आसपास मिल जाता है। फिर इसमें दोस्तों अलग अलग क्वालिटीज़ होती है कि कौन से हैंड फीडिंग से बड़ा किया है, कोंगो है, घाना का african grey है, साइज़ कैसी है, वजन कैसा है, फेदर क्वालिटी कैसी है, उससे प्राइस डिपेंड करता है कि ऊपर नीचे होता है। बट मैं एक एवरेज प्राइस बता रहा हूँ कि पैंसठ सत्तर हज़ार के आसपास रहता है, इससे कम भी थोड़ा हो सकता है, इससे ज़्यादा भी कई लोग तो डिमांड करते हैं। तो प्राइस डिसाइड करना वो फिक्स नहीं रहता है, लेकिन मैं एक जनरल आपको प्राइस बता रहा हूँ। लेकिन डे बाय डे इसकी प्राइस बढ़ती गई और कोरोना के टाइम में 2020-21 में भी दोस्तों ये प्राइस 80-90 पे था। लेकिन आज इसका अगर आप ब्रीडिंग पेयर का मार्केट देखें तो अच्छी ब्रीडिंग पेयर दोस्तों लगभग पौने दो लाख रुपए के ऊपर चली गई है। मतलब कि आप रेवेन्यू देख सकते हैं कि लगभग तीन गुना हो चुका है सिर्फ तीन सालों में। मतलब african grey की डिमांड बढ़ी है तो जिसकी वजह से इसकी प्राइस भी बढ़ना कंटिन्यूअस जारी है और काफ़ी इंटरनेशनल और नेशनल फैक्टर्स भी इसको अफेक्ट करते हैं, जिसकी वजह से इसकी प्राइस जो है वो कंटिन्यूअस बढ़ रही है और आने वाले दिनों में इसकी प्राइस और भी बढ़ेगी। ठीक है, तो इस तरीके से इनका मार्केट में प्राइस रहता है। तो दोस्तों मैं थैंक यू कहूँगा Al sugra को ऐसा इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाने देने की इजाज़त के लिए। तो Al sugra का बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। आज मैं चलिए Al sugra से इजाज़त लेता हूँ, निकलता हूँ, घर जाता हूँ और आपको कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर बताइएगा। मैंने चाहा कि जितनी इन्फॉर्मेशन मैं कलेक्ट कर सकता हूँ, जितनी मुझे पता है और जितनी मैं दे सकता हूँ, वो मैंने आपको देने की ट्राई की। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा।